दोस्तों Microsoft Word के कंप्लीट सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Microsoft Word के डिज़ाइन टैब के हर एक ऑप्शंस को जानेंगे। तो उम्मीद है कि वीडियो को पूरा देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों, मैं तौसीफ़ अहमद स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल Tausif Eduworld में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों Microsoft Word को ओपन कर लेंगे और उसके बाद हम डिज़ाइन टैब में आएंगे। यहाँ पर आपको दो ग्रुप दिखेगा, जैसे कि डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग और दूसरा पेज बैकग्राउंड। तो डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग करने के लिए या तो आप यहाँ से भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, या फिर अगर आप होम टैब के फॉन्ट ग्रुप को अच्छे से यूज़ कर लेते हैं तो फिर आपको डिज़ाइन टैब के डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। फिर भी हम समझ लेते हैं कि डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग किस तरह से काम करता है। तो हम यहाँ पर कुछ सैम्पल टेक्स्ट जनरेट करेंगे, उसके लिए टाइप करेंगे equal to R A N D rand, bracket open करेंगे, फिर से ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पर इतना सारा सैंपल टेक्स्ट जनरेट हो जाएगा, मतलब कि इतना सारा पैराग्राफ ऑटोमेटिक टाइप हो जाएगा। अब हमें इसके फॉन्ट साइज को बड़ा करना है, तो उसके लिए हम पहले इस पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, तो कीबोर्ड से कंट्रोल ए प्रेस करेंगे और शॉर्टकट की के थ्रू हम इस फॉन्ट के साइज को इंक्रीज करेंगे, जैसे कि कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन जैसे जैसे प्रेस करेंगे तो साइज उतना इंक्रीज होगा। उसके बाद इसे जस्टिफाई करेंगे, जैसे कि लेफ्ट साइड का जो पैराग्राफ का लाइन बराबर है उसी तरह से हमें राइट साइड के पैराग्राफ के लाइन को बराबर करना है, तो कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ जे बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ पैराग्राफ टाइप हो गया और उसका फॉर्मेटिंग भी हो गया है। अब हमें इन सभी ऑप्शंस का यूज़ करके देखना है, तो हम थीम वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मल्टीपल थीम मिल जाएगा। थीम का मतलब होता है कि जहाँ पर बहुत सारा फॉर्मेटिंग करके रखा हुआ रहता है, जैसे कि फॉन्ट स्टाइल हो गया, कलर हो गया, उसी तरह से लाइन स्पेसिंग हो गया, जितना भी फॉर्मेटिंग होता है सारे फॉर्मेटिंग को करके एक टेम्पलेट, एक थीम बना दिया जाता है। तो यहाँ से हम उस थीम को यूज़ कर सकते हैं। आप देखेंगे कि जिस थीम पर आपका कर्सर जाएगा ऑटोमेटिक आपके फॉन्ट का स्टाइल चेंज होगा। यहाँ पर जितना भी फॉर्मेटिंग किया हुआ है वो सारा फॉर्मेटिंग आपके इस टेक्स्ट पर अप्लाई हो जाएगा। तो आपको यहाँ से अगर जो भी थीम अच्छा लगता है उस थीम को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर भी कुछ फॉर्मेटिंग मिल जाएगा डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग के अंदर में। तो इसके डाउन एरो पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा फॉर्मेटिंग मिलेगा। आप यहाँ से भी फॉर्मेटिंग चेंज कर सकते हैं, जैसे कि जिस स्टाइल पर भी कर्सर लेके जाएंगे आपके फॉन्ट का साइज और फॉर्मेटिंग उसी तरह से चेंज हो जाएगा। उसके बाद कलर वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कलर का बहुत सारा फॉर्मेटिंग मिल जाएगा, लेकिन ये कलर यहाँ पर काम नहीं करेगा। इसके लिए आपको जब कवर पेज बनाते हैं या फिर कोई टेम्पलेट डिज़ाइन करते हैं उसमें इस ऑप्शन का यूज़ होता है। तो उसके लिए हम देखते हैं एक कंट्रोल इन से नया डॉक्यूमेंट लेंगे और यहाँ पर इंसर्ट टैब में आपको कवर पेज का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ से कोई सा भी कवर पेज सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर कवर पेज सेलेक्ट हो जाएगा। अब उसके बाद हम आएंगे डिज़ाइन टैब में। उसके बाद कलर्स वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे और बारी बारी से जब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे कि जितना भी कलर कॉम्बिनेशन बना हुआ है वो सारा कलर कॉम्बिनेशन आपके इस टेम्पलेट पर, इस फॉर्मेट पर ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा।
उसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट का टाइटल दिया हुआ है। तो आप चाहें अगर इसके फॉन्ट स्टाइल को चेंज करना तो यहाँ से भी आप इसके फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे जैसे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपके फॉन्ट का स्टाइल चेंज होगा। आप अगर चाहें तो इससे पहले वाले डॉक्यूमेंट पे भी फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे जैसे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि फॉन्ट स्टाइल यहाँ से चेंज हो जाएगा, जो कि आपको होम टैब में ही फॉन्ट ग्रुप में मिल जाता है। यहाँ से भी आप फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर पैराग्राफ स्पेसिंग का ऑप्शन मिलता है। जैसे हम यहाँ पर कर्सर रखे हैं, पैराग्राफ स्पेसिंग वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे। अब जैसे जैसे हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको फॉर्मेट दिया हुआ है कि कितना स्पेस रखना है पैराग्राफ के बीच में, जो आप होम टैब में पैराग्राफ ग्रुप के अंदर से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इफेक्ट का ऑप्शन मिलता है। अगर हम टेम्पलेट पर जाएंगे तो हम यहाँ से इस शेप को सेलेक्ट करेंगे और इफेक्ट वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जैसे जैसे इफेक्ट को सेलेक्ट करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पर हल्का हल्का चेंजिंग आपको दिखेगा। अब उसके बाद पेज बैकग्राउंड के अंदर में जो ऑप्शंस है उन ऑप्शंस को जानेंगे। तो सबसे पहले नंबर पर आपको watermark का ऑप्शन मिलेगा, दूसरे नंबर पर page color और तीसरे नंबर पर page border का ऑप्शन मिलेगा। तो watermark ऑप्शन का यूज़ क्या होता है, जैसे कि आपके पास ये जो पेज है इस पेज के बैकग्राउंड में कोई टेक्स्ट लिखना है जो कि हल्के कलर में शो कराना है, तो आप watermark ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके डाउन एरो पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ फॉर्मेट दिखाई देगा कि इस तरह से आप जो है टेक्स्ट को लिख सकते हैं पेज के बैकग्राउंड में। तो हम यहाँ पर आएंगे कस्टम watermark वाले ऑप्शन पर। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो प्रिंटेड watermark का एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले नो watermark पर टिक किया हुआ रहेगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि पिक्चर watermark और यहाँ पर टेक्स्ट watermark. तो पहले हम टेक्स्ट watermark ऑप्शन को यूज़ करके देखेंगे। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये पूरा एरिया जो है इनेबल हो जाएगा, शो होने लगेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर आपको लैंग्वेज दिखाई देगा जो कि बाय डिफॉल्ट सेट किया हुआ रहता है। इसमें हम कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे। जो भी टेक्स्ट आपको लिखना है टेक्स्ट वाले एरिया में लिखना है। यहाँ पर आपको टेक्स्ट लिखना है। जैसे कि हम यहाँ पर एक नाम लिखना चाहते हैं, राकेश कुमार, टाइप करेंगे राकेश कुमार। उसके बाद आपको आगे फॉन्ट स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा। जैसे हम फॉन्ट स्टाइल चेंज करते हैं होम टैब के अंदर में, उसी तरह से watermark में भी आप फॉन्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। तो इसके डाउन एरो पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा फॉन्ट स्टाइल मिलेगा। आपको जो भी फॉन्ट स्टाइल अच्छा लगता है वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हम Times New Roman font style select करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे टाइम्स न्यू रोमन, तो सबसे ऊपर सर्च होकर आ जाएगा, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, तो साइज़ को ऑटो रहने देंगे। इससे होगा क्या कि मान लीजिए आपका वर्ड जो है छोटा है या फिर बड़ा है तो उसको ऑटोमेटिक जस्टिफाई कर देगा, पेज के हिसाब से जस्टिफाई कर देगा। अगर छोटा वर्ड होगा तो उसको फैला देगा और बड़ा वर्ड होगा तो उसको श्रिंक करके आपके पेज पर सेट कर देगा। तो इसलिए साइज में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे, ऑटो रहने देंगे। उसके बाद आपको कलर का ऑप्शन मिलेगा और कलर वाले ऑप्शन में भी आपको कोई भी चेंजिंग नहीं करना है।
अगर इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा कलर मिलेगा। जैसे कि अगर हम कोई डार्क कलर यूज़ कर लेते हैं तो आपका टेक्स्ट भी डार्क कलर में रहेगा और बैकग्राउंड में जो watermark रहेगा वो भी डार्क कलर में, तो आपका टेक्स्ट क्लियर नहीं दिखेगा। इसलिए जो भी कलर सेट किया हुआ है उसी कलर को रहने देंगे। अब जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि पेज के बैकग्राउंड में आपको राकेश कुमार लिखा हुआ दिख जाएगा। एक और नया पेज इंसर्ट कराते हैं तो कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एंटर बटन दबाएंगे तो नेक्स्ट पेज में हम पहुंच जाएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैंक पेज में आपको क्लियर दिखेगा। अगर इसका प्रिंट प्रीव्यू देखेंगे तो आपको क्लियर पता चलेगा। तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ पी बटन दबाएंगे तो आप देख सकते हैं कि जब आपका पेज प्रिंट होगा तो इस तरह से watermark में आपका नाम लिखा हुआ मिल जाएगा। तो इस तरह से आप watermark ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम बढ़ते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो कि है पिक्चर watermark. तो पहले हम इस watermark को हटाएंगे, फिर से हम watermark वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे, रिमूव watermark का ऑप्शन मिलेगा। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो पहले से जो भी watermark लगा रहेगा वो यहाँ से ऑटोमेटिक हट जाएगा। फिर से आएंगे watermark पे और कस्टम watermark पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो पहला ऑप्शन है पिक्चर watermark, इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर सेलेक्ट पिक्चर वाला जो बटन है ये हाईलाइट हो जाएगा। अब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंसर्ट पिक्चर्स का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ से फ्रॉम अ फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपके कंप्यूटर में जहाँ पर भी पिक्चर सेव होगा उस लोकेशन पर जाना है। उसके बाद इस पेज के बैकग्राउंड में जो भी पिक्चर लगाना है आपको उस पिक्चर को सेलेक्ट कर लेना है। उस पिक्चर को सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पिक्चर इंसर्ट हो जाएगा। यहाँ पर स्केल का ऑप्शन मिलेगा। स्केल यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ऑटो रहेगा, आप अपने हिसाब से यहाँ से सेट कर सकते हैं। पहले हम ओके करेंगे और देखेंगे कि पेज के बैकग्राउंड में किस तरह का इमेज दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पिक्चर आपने इंसर्ट कराया है वो बड़े साइज में दिख रहा है। अगर इसके साइज को छोटा करना है तो फिर से watermark में आएंगे, कस्टम watermark पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप साइज को चेंज करके देख सकते हैं। जैसे हम 50% वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि साइज और भी छोटा हो गया है। आप देखते होंगे कि लेटर पैड में पेज के बैकग्राउंड में पिक्चर सेट किया हुआ रहता है, तो आप उसी तरह से अपने पेज के बैकग्राउंड में किसी भी पिक्चर को सेट कर सकते हैं। और फिर से अगर आपको watermark को रिमूव करना है तो watermark वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ से रिमूव watermark वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो पेज के ऊपर लगा हुआ watermark हट जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर page color का ऑप्शन मिलेगा, इसके डाउन एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मल्टीपल कलर्स मिलेगा। जो भी कलर सेलेक्ट करना है, जैसे कि इस पेज का जो भी कलर देना है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस पेज को येलो कलर देना चाहते हैं तो येलो कलर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन जब आप इसको प्रिंट करने जाएंगे तो आपके पेज का कलर हट जाएगा। हम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ पी बटन दबाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि पेज का जो बाय डिफॉल्ट वाइट कलर रहता है वही कलर शो हो रहा है। जो आपने येलो कलर सेट किया था वो कलर आपको दिखाई नहीं देगा, वो कलर शो नहीं होगा। जब हम प्रिंट करेंगे इस पेज को तो ऐसे ही जैसा ब्लैंक दिख रहा है इसी तरह से प्रिंट होगा। अगर आप चाहते हैं कि जो कलर आपने यहाँ पर सेट किया है इस पेज पर इसी तरह से कलर पेज में हम प्रिंट आउट निकालें तो आपको इस पेज को पीडीएफ में सेव करना होगा। तो हम सबसे पहले कीबोर्ड से F12 button दबाएंगे जो कि सेव एज का शॉर्टकट होता है। उसके बाद हम लोकेशन चूज़ करेंगे।
और फाइल का नाम देंगे, जैसे कि हम यहाँ पर प्रिंट नाम से फाइल को सेव करना चाहते हैं। उसके बाद सेव एज टैब में आपको पीडीएफ वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और सेव वाले बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब ये पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ से आप अगर प्रिंट देना चाहते हैं तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। आपके पेज का कलर जैसा आपने सेट किया था वैसा ही प्रिंट होके मिलेगा। और अगर पेज के कलर को हटाना है तो page color वाले इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको नो कलर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो पेज का कलर हट जाएगा। उसके बाद आपको पेज बॉर्डर्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो बॉर्डर्स एंड शेडिंग का एक विंडो ओपन होगा और यहाँ से आपको बॉर्डर का सिलेक्शन करना है, किस तरह का बॉर्डर लगाना है स्टाइल वाले ऑप्शन से सेलेक्ट कर सकते हैं। आप इसे स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपको बहुत सारा फॉर्मेट मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए हम इस तरह का बॉर्डर अप्लाई करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और जैसे ही ओके करेंगे तो आप देखेंगे कि हर एक पेज पर आपका सेम बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। उसी तरह से आपके बॉर्डर के स्टाइल को चेंज करना है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आपके बॉर्डर के कलर को चेंज करना है तो यहाँ पर कलर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप बॉर्डर के कलर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे हमें रेड कलर का बॉर्डर देना है तो हम यहाँ से रेड कलर के बॉर्डर को सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर से आएंगे पेज बॉर्डर्स वाले ऑप्शन में और यहाँ पर आपको विड्थ का ऑप्शन मिलता है, कितना विड्थ रखना है, जैसे कि विड्थ कम रखना है या फिर ज़्यादा रखना है, उसका सिलेक्शन आप यहाँ से कर सकते हैं। विड्थ को कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर से आएंगे हम पेज बॉर्डर्स वाले इस ऑप्शन पर और सबसे नीचे में आपको आर्ट का ऑप्शन मिलता है। इसके डाउन एरो पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्टाइलिश बॉर्डर मिल जाएगा। जो भी बॉर्डर यहाँ से सेलेक्ट करना है, जैसे कि यहाँ पर एप्पल वाला बॉर्डर सेलेक्ट करना है तो इस बॉर्डर को सेलेक्ट करेंगे और जैसे ही ओके करेंगे आप देखेंगे कि हर एक पेज पर आपका स्टाइलिश बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से हम पेज पर किसी भी तरह का बॉर्डर लगा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जब हम पेज लेआउट वाले टैब में जाएंगे तो वहां पर हम जानेंगे कि अलग-अलग पेज में अगर हमें अलग-अलग स्टाइल का बॉर्डर लगाना है तो वो कैसे लगाते हैं। उसके लिए जब हम पेज लेआउट में आएंगे तो यहाँ से ब्रेक वाले ऑप्शन का यूज़ करके तब हम अलग-अलग पेज में अलग-अलग तरह का बॉर्डर लगा सकते हैं। जैसे कि आपको फर्स्ट पेज में बॉर्डर नहीं लगाना है, सेकंड पेज में आपको स्टाइलिश बॉर्डर लगाना है और उसके बाद थर्ड पेज में आपको सिंपल बॉर्डर लगाना है। वो सारा ऑप्शन हम पेज लेआउट टैब में जानेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।